साहब, आपने जो बात कही मैं आपसे पूछना चाहती हूं, जिनके हाथों में बंदूक है, जिनकी गोलियों से हमारे जवान मरते हैं, हमारे कश्मीर के पंडित मरते हैं, या कोई भी मरता हो, कोई भी हिंदुस्तान का नागरिक मरता हो, जिनकी गोलियों से, हमें उनकी बात सुननी चाहिए। ये कहने की आप में हिम्मत है सूबेदार जसविंदर सिंह के परिवार को, या मनदीप सिंह के परिवार को, या गज्जन सिंह के परिवार को, सरद सिंह के परिवार को, वैसाख के परिवार को? इनके परिवार अभी शायद इंतजार कर रहे हैं कि कब भारत के तिरंगे में लिपटा हुआ उनका बेटा घर आएगा। आप उनको ये कह सकते हैं कि बंदूक वालों के हाथ में, जिनके हाथ में बंदूक है, जिनकी गोलियों से हमारे लोग छलनी होते हैं, उनसे हमें बात करनी चाहिए, उनका हमें दर्द समझना चाहिए? है हिम्मत आपको इनकी मां को कहने का?
ये सवाल आप मुझसे पूछ रही तो मैं आपको जवाब बताऊंगा। मैं mahatma gandhi के रास्ते पर हूं कि हर वक्त, पहले तो यह है कि तशद्दुद जो है उससे दिल जख्मी होता है, गम, गम से दिल भर जाता है और उस पर कोई खुश नहीं हो सकता, वो तो इंसान ही नहीं है। लेकिन एक बात है, mahatma gandhi का रास्ता ये है कि हमको हर शख्स से बात करनी चाहिए, जिसको बंदूक है उससे भी बात करनी चाहिए, ताकि मफाहमत का, हम आहंगी का, एक साथ रहने का रास्ता खुल जाए। तो ये एक mahatma gandhi का रास्ता है और मैं mahatma gandhi के रास्ते पर हूं जम के कि बात होनी चाहिए, चाहे किसी के हाथ में बंदूक है या घर पर बंदूक है, हम उसमें नहीं जाएंगे, हम बात करेंगे। बात का दरवाज़ा खोलने से सब कुछ ठीक होगा।
किससे बात करेंगे आप सैफुद्दीन सोज साहब?
और इसीलिए मैंने कहा कि मोदी जी को
किससे बात करेंगे? किससे बात करेंगे?
हर, अरे सुनिए, कश्मीर की बात मैं, मैं बताऊंगा, मैं बताऊंगा,
पाकिस्तान से बात करेंगे जो दहशतगर्द हमारे देश में भेज रहा है उनसे बात करेंगे? आप, आप पाकिस्तानियों से बात करेंगे जो रोज दहशतगर्द हमारे घर हम भेजता है, जो छोटे-छोटे बच्चों की जान ले लेता है, उनको गुमराह कर देता है, आप उनसे बात करना चाहते हैं?
नहीं मैं बताऊंगा आपको। आप अगर आप ये, ये लैंग्वेज, ये जो।